Hello dear students, today we are going to learn and understand how to solve practice set 2 of chapter 1, Geometrical Constructions from 7th Standard Mathematics. Practice set 2 मदे total 4 questions आहे, त्या तिल 1st question, draw triangles with the majors given below, आता इते है अपला triangles draw कराई से आहे, पन कसे triangles draw कराई से आहे, इते majors दिले ले ले ले, त्या नुसारस triangle draw कराई से आहे. So, या 1st question मदे 3 sub questions आहे, त्या तिल 1st A हाई सब question आपन पहुयाद. इते है अपला ले ट्रैंगल ABC draw कराई से आहे, आनि ट्रैंगल चाहे जा 3 साइडस असता, त्या 3 साइडस ची लेंथ दिले ले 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 आहे. Length of side AB is equal to 5.5 cm, Length of BC is equal to 4.2 cm, आनि Length of AC is equal to 3.5 cm दिले ले ले. आते ही थे अपला ले ट्रैंगल कंस्ट्रक्ट कराई सा आहे, Length तर दिले ले ले आहे, मग आपन डिरेक्ली साइडस मुसार अपन ट्रैंगल ड्रा करूँ शक्तों का, कि चला अपला लेंथ दिले ले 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 आहे AB ची, मग AB 5.5 cm ड्रा करा, मग BC दिले ले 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 आहे 4.2 cm मा रूलर गया आनी 4.2 cm ड्रा करा, मग 3rd साइड दिले ले ले आहे AC, ती 3.5 cm ड्रा करूँ ती 3rd साइड बरबर 3.5 cm ड्रा करा, नाही, जी 3rd साइड आहे ती जेवा आपन ड्रा करा ले जाओ, ते वह ती exact 3.5 cm ये नार नहीं, जर आपन फक्त रूलर सा यूज केला तर, त्यास बरबर कंपस चा सुधा यूज करावा लागनार आहे, तर अपला ट्रांगल दिले ले ले मेजर नुसार कंस्ट्रक्ट होनार आहे, अता ट्रांगल ABC अपला ड्रा कराईचा आहे दिले ले लेंध नुसार, साइड शा लेंध नुसार, पन त्याही आधी काय कराईच एक रफ फीगर ड्रॉप कर उंगे ची त्यावं गईंक अप्ला अंदी जेदा रही है कि ट्रांगल कसा तयार होई चला आपंड अलब्र प्राइंगल तो कसा दिसु शकतो है रफ मदे एक दा बगुन गया चा है मग ते आसा ठी अशा प्राकारे एक रफ फिगर अपन ड्रा कराई चा है इथे ए भी दिलेला है 5.5 cm मग BC ची लेंध काई दिलेला है 4.2 cm 5.5 cm पेक्षा 4.2 cm छोटा है इथे कुठे तर ये अशा प्राकारे अपली लाइन यह शकते राइट अंदजे तुम्ही अशी लाइन ड्रा करून गिह शकता आणि इथे नाव दिया या पोईंट ला C काई दिलेला है लेंध 4.2 cm आज इट इज राइट करून गिया तान अंतर AC ची लेंध काई दिलेला है 3.5 cm सो अपला जो ट्राइंगल आहे तो अशा प्राकारे थोड़ा फार दिसू शकतो अग्जेक्ट असा नाही आला तरी ही चालनार आहे रफ फिगर चा काही संबंदन असतो फक्त अपलेला एक अंदा जेने साटी कि अपली जी लेंध आहे साइड AB ची ती किती आहे आणि ती कुठे आसना रहे मग पॉइंट C इते आसना रहे ये अपलेला रफ मधे करना रहे आणि अपलेला ट्राइंगल कंस्ट्रक्ट करने easy जाना रहे त्या साटी चला आता हे रफ फिगर डोड़ा समुर्ठ ही हुए आणि आपला ट्राइंगल कंस्ट्रक्ट करूंगे हुए तो बेस ची लेंद्स किती दिले लिया है 5.5 सेंटीमेटर ओके बेस आहे लाइन अपली अबी तो 5.5 सेंटीमेटर जा इते है 5.5 सेंटीमेटर आहे है पहा इते 5.5 सेंटीमेटर ची लाइन में ड्रॉप करूंगे तली ना उद्यवयाद ए बी किती आहे 5.5 सेंटीमेटर अधा या ट्राइंगल से जद दुसरा साइड सहे त्या कसे ड्रॉप करना तर रूलर गेजा है आनि कंपस गेजा है बीसी किती आहे बीसी किती आहे 4.2 सेंटीमेटर राइट सो कंपस मदे अपनेला 4.2 सेंटीमेटर इतके मेजर घ्याए जा है इते है 4 1 2 4.2 आणि हाँ 0 ओके कंपस मदे घ्यातले 4.2 आता कंपस से है जे टोका है न ते पॉइंट बीवर ठेवाई चे आनि या साइड ला कि तुम्ही खाली जरी पॉइंट सीगे इतला तरही चालना रहे अता आपन काय करू याद इते वर्ती या साइड ला आर्क ड्रॉ करूंगी हूँ याद केला आता एसी ची किती लेंद दिले लिया है 3.5 सेंटीमेटर राइट सो पुन्हा रूलर ग्या आणि 3.5 सेंटीमेटर इतके मेजर ग्या कमपस मदे है 3.5 सेंटीमेटर ओके आता आपन इते कमपस सा पॉइंट ही हूँ याद पॉइंट एवर आणि एक आर्क ड्रॉ करूंगी हूँ याद आता इते हाजो अपला आर्क है तो छोटा जलेला है ओकी ने इंटरसेक्ट करत नहीं है चला पुन्हा आपन 4.2 इतके मेजर ग्यू याद येस जाले 4.2 आता हाजो आर्क है तो एकस्टेंड करूंगी हूँ याद इकड़े पॉइंट ए आर्क है पॉइंट ए और पॉइंट सी आता ही थे बीसी काई दिलेला है 4.2 सेंटिमेटर राइट करूंगी हूँ याद 4.2 सेंटिमेटर इसी काया है 3.5 सेंटिमेटर राइट करूंगी हूँ याद 3.5 सेंटिमेटर जाला अपला ट्राइंगल ड्रॉ करूंग आतापन चेक करूया कि अपले सग्या साइड्स क्वेश्चन मदे दिले लें लेंध नुसार आले लाहेत का तोर लेंध ओफ साइड ए बी किती आहे 5.5 सेंटिमेटर्स बी सी 4.2 सेंटिमेटर्स हविया है येस 4.2 सेंटिमेटर्स आहे A C किती हविया है 3.5 सेंटिमेटर्स आहे का 3.5 सेंटिमेटर्स येस 3.5 सेंटिमेटर्स आहे सब क्वेश्चन बी पहुया ताता या मदे ट्रेंगल S T U ड्रा कराला सांगित लेला है या ट्रेंगल चा 3 साइड ची लेंथ दिले लिया है लेंथ S T 7 सेंटिमेटर्स दिले लिया है लेंथ T U 4 सेंटिमेटर्स आणि लेंथ S U is equal to 5 सेंटिमेटर्स चला तरमग अपना धी रफ फिगर ड्रा करूँ या तो आता ही थे लेंथ S T दिले लिया है 7 सेंटिमेटर्स सो S T अपना ड्रा करूँ ग्योग या थी थे कित्या है 7 सेंटिमेटर्स त्यानंतर T U ची लेंथ आए 4 सेंटिमेटर्स आणि S U आए 5 सेंटिमेटर्स सो T U आपना ड्रा करना रहोत सो इत्वन ड्रा कर ऐसा है आणि 4 सेंटिमेटर्स सेवन पेक्षा छोटा असना रहा है 4 सेंटिमेटर्स राइट सो 4 सेंटिमेटर्स इत्या सगे हुए या थी थे नाव दे हुए यू S U दिले लिया है 5 सेंटिमेटर्स सो इस धाली अपली रफ फिगर गर्जे चा नहीं है कि अपली रफ फिगर आहे त्यात्स प्रमाने अपली उरिजनल फिगर असना रहे ती सेंग मैच धाली पाही जी मैच होना रही नहीं कारकि मेजर नुसार अपन ड्रा करना रहोत चला आता पन फिजी लेंथ दिलेली आहे स्टी ची ती ड्राउ कोरूंगी हुआद 7 cm सो 7 cm हे पहा इथे हाँ पोईंट आणी हाँ हे दोन हे पोईंट सा पन ट्रेंड कोरूंगी हुआद इजाली 7 cm लेंथ स्टी 7 cm अता ही थे यह नाव दिलेले आहे ट्रेंगल से तैसे पोईंट साहे तरन व्यवस्तित स्पेसिफाई कराई साहे व्यवस्तित नाव दियून घेचे आहे जर तुम्से काही मिस जहल राइट करनाचे लेंथ राइट के लिए नहीं कि वह एक अधा पोईंट ला नावस दिले नहीं तर तुम्से मार्क्स कट हो शकता तो व्यवस्तित प्रॉपर डाइग्राम रफ फिगर ड्रॉ कराई चाह साइड टी यू तची लेंथ दिले लिया है फोर सेंटिमेटर्स मत्या सटी काया करनार कंपास घेचा है कंपास मधे अपने लाकाय करेचा है फोर सेंटिमेटर इतका माप घेचा है मेजर करेचा है सो इथे है फोर सेंटिमेटर्स राइट है पहा असा इथे घेते फोर सब्सक्सलिए इस दो सब्सक्सलिएक लुँक्यस मेचवल स्वन मेचल लालस agar वर इसर द मेंचल में हुथक्यस हती मेर्स कर आफे खीव आपन खती हैं हैं अगर्परीद खार वेशनरुई work कर दाड़ से नानहीं UP येस हे बहा बरबर 5 cm सा है आता गंपस से जो पॉइंट आ है तो पॉइंट एस वर्ट है वैसा आणि एकड़े एक आर्ग ड्रॉक कोरूंगे रहे सा है आता ही थे आपले आक्स ड्रा कोरूंग जाले लिया है आनि यह आक्स जो इंटरसेक्टिंग पॉइंट आ है तेला नाव दियून की हुए याद पॉइंट यू आनि यह साइट्स ड्रा कोरूं की हुए याद पॉइंट टी आनि पॉइंट यू जोइन कोरूंग याद त्यास प्रमाने पॉइंट S आनि पॉइंट U जोईन कोरूंगे होगा दा आता फाइनल काय करें चाहे अपले लई थे यह जे मेजर स्राइट कोरूंगे चाहे तो 4 सेंटिमेटर्स आनि SU कीतिया है 5 सेंटिमेटर्स राइट कोरूंगे होगा आता पुन्हा एक दा मेजर घैसे आहे हे पहां ST 7 सेंटिमेटर्स TU कीतिया है 4 सेंटिमेटर्स आनि SU येस हे पहां बरबर 5 सेंटिमेटर्स आलेला आहे जर आपन फक्त रूलर चा मदतीने आशा प्रकारे ट्राइंगल ड्राउ कराला गेलो तर 2 साइडस तर बरबर येतिल पंजी 3 साइड आहे ती व्यवस्तित मेजर दिलेले मेजर प्रमाने ये नर नहीं सो कमपस से यूज करू नज अपला ट्राइंगल ड्राउ कराई चास तो आथा C नंबर चास सब क्वेश्चन दिलेला हे तो पाहुया सब क्वेश्चन C मदे दिलेला हे अपलेला ट्राइंगल पी क्यू ड्राउ करेला या ट्राइंगल चास सायड़टी लेंथ आ है या है लेंथ पी क्यू इस इकल्डू 6 cm लेंथ क्यू आर इस इकल्डू 3.8 cm अनि लेंथ पी आर इस इकल्डू 4.5 cm चला तरमख आपन रफ फिगर ड्रौ करूंग हूँ हुँआ सो रफ फिगर ड्रॉ करते वेली आपन आता ही थे यहां जा साइट्स ची लेंथ दिले लिया है तो तुम्हीं कोंटी ही लेंथ पीक्यू किवा क्यू आर किवा पी आर बेस लाइन महनुन घ्यू शकता पन मी रेकमेंड करेल कि नहें मी जी मोठी लेंथ दिले लिया असते ती बेस लाइन महनुन ड्रॉ कराईची तो अता ही थे आपन बेस लाइन घ्यू याद पीक्यू आहे 6 सेंटिमेटर तो ड्रॉ करूं घ्यू याद 6 सेंटिमेटर अता ही थे आपन रफ फिगर बनवता हो त्यामुए छोटा सब बनवाई जा आहे अपलेला दिलेले मेजर नुसारस लेंद्स आल्या पहिजत असक आही नहीं है qr आहे 3.8 cm आता इथे qr है ना इथे कुठे दरी r असना रहे आने ते किती गहिजा आहे 3.8 cm आता 4.5 cm आहे so 3.8 पेक्षा 4.5 मुठा असना रहे तर अशा प्रकार है कही सा अपला हाट राइंगल ये इल so इत्या आपन याला नाव दियूंगी हुए त्या पॉइंट ला qr दिलेला आहे 3.8 cm आने pr दिलेला आहे 4.5 cm चला आता पन ड्रॉक कुरूंगी हुए so pq 6 cm इत्या जीरो आणि इत्या है 6 so 6 and this is 0 so line ड्रॉक कुरूंगी हुए त्या नाव दियूंगी हुए त्या पी q 6 cm आता qr अपला 3.8 cm ची ड्रॉक कराई चाहे आता पी आर 4.5 cm रेट so 4 आने हा 4.5 आने हाँ इत्या जीरो कुरूंगी हुए त्या आर आनी पॉइंट्स चॉइन कुरूंगी हुए त्या जीरो पॉर पॉर पॉइंट्व सेंटिमेटर्स त्या फाइनल अपले आंसर उनना एक दा क्रॉस चेक कुरिया है क्या आपन करेक्ट फिगर ड्रॉक के लिया है कि नहीं पीक्यूचि लेंद्स 6 सेंटिमेटर है बरबर है फीक्यू 6 सेंटिमेटर क्यू आर की तिया आ है 3.8 चेक करूंगी हुआ क्यूआर 3.8 जीरो यहें क्या चेक्र्हा पॉइंटain पॉइंट अले लिया है क्या आपन行 एंट्स फिगर खॉइंट Arch चींट वारची लेंथ 3.8 अधा पी आ राहे 4.5 cm येस 4.5 cm नजवे क्वेशन नूबर 2 अधा राहे 4.5 cm बाची तुम्हेचा देना रहे 4.5 cm एक प्रेमेले राहे प्रेंट था रिंड ट्रैंगल तुम्हें येस तर्ष डिख्ट के लिख्ट के लिख्ट के लिख्ट के लिख टेना रहे 5.4 cm ये अंधा है सांगे लेला है क्लास 6 मदे असता ना अपन डिफरेंट टाइपस ओफ ट्राइंगल शिकला होतो शॉट मदे रिविजन करुए याथ मंजे अपनला क्वेशन नमबर 2,3 यानी 4 सॉल्फ करने खूप अजी जाइल रैट सो पहु याथ डिफरेंट टाइपस ओफ ट्राइंगल अता इथे बाए आंगल्स तुम्हाला आंगल्स थ्रोज एक क्लासिफिकेशन के लाज़ा थे ट्राइंगल्स सो तुम्हाला मही था है जाइड आंगल मद हे सग्डै ऐसे आंगल्स है 90 डिगरी पेक्षा चोटे आसता ताला अनक्यूट आंगल ट्राइंगल असे मंटा ला ग्राइंगल मधे वन अंगल हाँ 90ग भेक्षा मुठा अस तो त्यां ट्रैंगल ला अप्चूस अंगल ट्रैंगल असे मंटा अता साइडस मुसा ट्रैंगल से क्लासिफिकिशन कसे होते या पन पहुँएद इते या ट्रैंगल चे नावा है आईसोसलिस ट्रेंगल इते पाहिलत का या ट्रेंगल मद है या जा दोन साइड़स आहेद ही साइड आणी ट्रेंगल ची ही साइड या दोनी ही सेम लेंद चा आहेद आधापन पहुयात question no 2 draw an isosilis triangle with base 5 cm and the other sides 3.5 cm आतास आपन पाहिले isosilis triangle मंजे कुंता triangle जा triangle जा triangle जा two sides equal असतत आता इते question मद इस दिले लिया है कि base line जासते triangle जी तेची length ये दिले लिया है 5 cm आनि जा इतर दोन sides आहे तेंची length दिले लिया है 3.5 cm चला तरमा draw करिया तापन isosilis triangle isosilis triangle जी rough figure आधे आपन draw करूंगी हुए तो जी base line दिले लिया है तेची length दिले लिया है 5 cm राइट जा इथे आपन rough मद आपन draw करूंगी हुए थी base line नाव दिले याद x, y किती cm जी या है 5 cm आणि जा इतर दों sides दिले लिया है ताइसosilis triangle जा तेंची length की दिले लिया है 3.5 cm सो इथे हाँ point ग्यूए दोनी ही equal आसना रहे यला नाव दिले जेड आणि है जी points आहेद point z आणि point y जाइन कुरिया तेस प्रमाने point x आणि point z जाइन कुरिया आणि इथे measures right कुरूंग ग्यूए 3.5 cm 3.5 cm सो आपली answer मदली जी figure आहे ती या प्रमाने काईशी येणा रहे सो आईसosilis triangle ड्रा करता ना इथे आपले ला base line ची length दिले लिया है 5 cm सो base line आपन ड्रा कुरूंग ग्यूएद 5 cm सो इथे 0 आणि है 5 cm दोनी points जाइन कुरूंग ग्यूएद आता other sides जा दूसरे दोन sides आहे triangle चा तंची length किती दिले लिया है तंची length दिले लिया है 3.5 cm सो 3.5 cm आपन compass मदे ग्यूएद आणि triangle ड्रा कुरूंग ग्यूएद सो 3.5 cm है 3 आणि है 5.5 आणि है 0 0% स्टार्ट के लो आणि 3.5 चला आता इथे isosilis triangle लो तंची 9 दिले लो नाई है तो इथे आपन या point लो 9 दिले लो याथ x आणि या point लो 9 दिले लो याथ y आणि point y वर compass से हे टोक ठेवयाद आणि इकड़े एक आर्क ड्रा कोरूयाद त्यास प्रमाने आता second side सुद्धा 3.5 cm चीज़ दिले लिया है सो अंतर बदलाई से नहीं है आणि compass से pointed जे टोक आहे ते point x वर ठेवयज आहे आणि इथे या side ला एक आर्क ड्रा कराई सा आता या दोनी आक्स मुए इथे intersecting point जो त्यार जाले ला है त्याला 9 दिले उन जो याथ z आणि joint कोरून टाकूयाद point z आणि point y त्यास प्रामाने point x आणि point z इथे major stride कोरिया x y 5 cm z y 3.5 cm x z 3.5 cm इथे आपन मेजर कोरून पहुयाद पुन्ना 5 cm 3.5 cm x y x z सुद्धा आपले आ ले ला है 3.5 cm question no.3 दिले ले ला है draw an equilateral triangle with side 6.5 cm equilateral triangle मन्जे जा triangle चा तिनही sides equal आहे equal length चाहे तला equilateral triangle असे मन्टक आता ही थे तन्नी side ची length किती दिले ले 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 है 6.5 cm मन्जे प्रत्यक side या triangle ची प्रत्यक side ही 6.5 cm ची असना रहे so rough figure आपन ड्रा कोरूंगी हुए rough figure कशी अना रहे नाओ दिऊंगी हुएथ आपन P Q 6.5 cm त्यास प्रमाने इथे है आप पोइंट ला नाओ दिऊंगी हाथ आर आणी चॉइंट कोरिया तुम्ही हाथा ने जरी केल तरही चालनार आहे rough figure 6.5 cm 6.5 cm आथा ही जाली आपली rough figure आथा आपन ड्रा कोरूंगी हाथ आपली आंसर ची फिगर एक्वी लाटरल ट्रांगल ड्रा कराएचा लेंथ दिलेली आए 6.5 cm 6.5 cm रूलर वर आपन घ्योई आथ एक्वी लाटरल ड्रा कराएचा आए एक्वी लाटरल ड्रांगल सग्या साइड सपलेला इक्वल ड्रा कराएचा 6.5 cm इतके कमपास मदे आपन अंतर गयाचे आथा आथा हे रूलर वर नाहीं घ्योई ले हीजी लेंथ आहे लाइन ची ते उड़े जरी घ्योई ले तरही चालना रहे आथा ही थे आधी आपन नाव दे उनगी होई आथ याँ पॉइंट्स ला पॉइंट पी पॉइंट क्यूँ किती सेंटिमेटर चाहे थे उन अपने एक आर्क ड्रॉख खेला आता कमपस से टोक पॉइंट पी वर थे उन आर्क ड्रॉख करियाद आता इथे आप स्मुए काई जा लेला है इंटरसेक्टिंग पॉइंट जो मिला लेला आहे अपनेला तला नाव दे वियाद आर पॉइंट आर आणी पॉइंट क्यूँ जोइंट करूँग हुए याद खुब ईजी प्रैक्टिस सेट आहे हाँ सॉल्फ करता ना खुब मजा येते हो कि ने तुम्ही सुद्दा प्रैक्टिस कराई छे आहे तुम्हाला ही फार एजी वाटना राहे हाँ प्रैक्टिस सेट आता इथे मेजर्ज राइट करूँग हुए याद 6.5 सेंटिमेटर्स लेंथ आर क्यू और पी आर ची लेंथ काया है 6.5 सेंटिमेटर्स आता इथे ट्रैंगल ना थिसरथा अपलेक्टा ना राव देह से। न विसरथा अपलेक्टा आर्ले झालेथ कि लेलेए है तेसर्था को सेट donations कराईć और क्यूचिन प्रैग्टा advocate नालेस से वाटनिश को प्रैतनिश राइट ना राइट कराया है आता हे तीन ही ट््रैंगल्स ड्राव करते वलिस साइड स्ची लेंथ काए गेची है इते तमी दिलेल आहे कि तुम चा मन ने तुम्हीं कोंट्या ही लेंथ ही साइड गिओँ शकता Satyl वाँ आपन या अधी चा क्वेश्चन मधे अल्रेडी ड्रोओ केलेल आए तुम्हाला ज़र नवय ने ड्रोओ करेंगल तो तुम्ही नवय ने द्रोओ करूँ शक्ता आता ही थे आपन ड्रोओ केलेले ट्रेंगल आहे फिर्स्ट एक्विलेट्ल ट्रैंगल इसेलिस ट्रैंगल 3.5 cm अ है आइसो सेलस ट्राइंगल मंझे का है जा ट्राइंगल मधे जे टू साइड्स ची लेंद आहे ती इक्वल आसते है पहा इथे एक्स जेड 3.5 सेंटिमीटर साहे तर वाई जेड 3.5 सेंटिमीटर साहे मंजे इथे 2 sides, triangle चा 2 sides equal आहें तरी आशा प्रकार चा triangle ला ISOCELLS triangle असे मन्टाथ Skelling triangle कोंटे question मदे draw केला होता? Question number 1 मदे जे sub questions आहें 3, A, B, C तिन ही Skelling triangle से questions आहें, तिन ही questions मदे Skelling triangle draw करेला दिलेला होता Skelling triangle मंजे का है? है पहा, याचा sides ची length ही different आहें 4.5 cm, ये पी क्यूआ हे 6 cm, आर क्यूआ हे 3.8 cm So, जा triangle मदे तिन ही sides ची length ही different आसते तला skelling triangle आसे मन्टाथ So, हे जाले अपले question number 4 चे complete answer आते ही थे तुम्ही different lengths ग्यूँन सुद्धा, इथे equilateral, isocellus, and skelling triangle ड्राउ करूशकता I hope तुम्ही हाँ वीडियो enjoy के लासेल आने सग्डा concepts तुम्हाला कर लासते